कुट्ता सारी रात भोगता रहा वैं सारा दिन दारू पीता रहा मैं सालों उसका इंतिजार करता रहा गाइस कि आप जानते इन सेंटेंस को किस तरीकी से बनाया जाएगा अगर नहीं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को ताकि ऐसी और वीडियो आप तक पहुंचती चलिए मैं बताता हूं दिखे ध्यान दीजिए इन सेंटेंस में आपने नोटिस किया होगा कि कोई भी काम वह होता जा रहा है यानि वह कंटीन्यू है कंटीन्यूटी शो हो रही है किसी काम के होते रहने के लिए हम इंग्लिस इस्ट्रक्चर यूज करते हैं कीप ऑन प्लस वर्व की फॉर्व की फॉर्व की फॉर्व का यूज करना है ठीक है आइए एक्जामपल ले करके दिखते हैं कुट्ता सारी रात भौकता रहा दौकता रहा दारू पीता रहा है यहां पर जो कीप है न वो एक में वर्व की तरह काम करेगी आपको tense के according उसकी फॉर्म मैं सालो उसका इंतिजार करता रहा I kept on waiting for her for years घडी राद भर टिक टिक करती रही The clock kept on ticking throughout the night वह मुझे टक टकी बांद कर देखता ही रहा वह मुझे टक टकी बांद कर देखता ही रहा He kept on staring at me He kept on staring at me वह सारा दिन सोचता ही रहता है He keeps on thinking throughout the day He keeps on thinking throughout the day Guys in last वाले sentence में मैंने keeps का use करा क्योंकि यहां पर present indefinite tense आया तो वर्व को मैंने उसी तरीके से change कर दिया Keeps on I hope के समझ में आ गया होगा आपको एक sentence और लिता हूं वो future tense से होगा वह मुझसे मिलती रहेगी She will keep on meeting me She will keep on meeting me I hope के आपको समझ में आ गया होगा Keep on का use अब एक sentence आपके लिए सारी रात मूचला धार बारिश होती रही Comment your answer and comment box Guys वीडियो अच्छी लगी हो तो like कीजिए, share कीजिए Channel पर नहीं हो तो subscribe कर लीजिए, bell icon notification on कर लीजिए ताकि नही नही जब भी वीडियो में upload करूं तो आप तर उसकी notification time to time मिलती रहे